हमारे साथ एड़ो के एक बादू पृताब जी है बादू पृताब जी एक बात बते हैं आज जो जंतर मंतर पे सेसी ओबीसी का समाज इतने बड़े दल रोडों पे उत्रावे सार क्या विशेश कारण है ने विशेश कारण तो यह है कि मैं 56 इंची चोकीदार की सरकार को बदाई देना चाहता हूँ भाजपा को बदाई देना चाहता हूँ अगर वो ये काम नहीं करती तेरे पॉइंट रोस्टर को लागू नहीं करती तो आज पूरा भादू समाज के जो बिखरा हुआ कुनवा ह वो इखटा नहीं होता वो उसकी बदाले देखटा हुआ है और जब हम इखटे हो गए हैं तो यह समझी जाएं कि बहुजन ये देश बहुजन का है ये मुनिल निवासी के देश है और ये तेरे पॉइंट रोस्टर जो अलाबाद हाई कोड ने किया और सुप्रीम कोड ने इसे तुरंट बंद करें 200 पॉइंट रोस्टर लागू करें और जितने भी वेकिंसिस पढ़ी हुई ये उनिवस्टी में सब को भरें और उसमें जितना भी रिजर्वेशन है उसको रिजर्वेशन को पूरा करें और सरकार नहीं चेते की सरकार लोगों को इंका हक नहीं देगी और यह जितने गलत काम करएं इने नहीं रोकेगी यह अन्य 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 फ्रक्तिशार अगर बढ़ता गया तो आज जो आप देख रहे हैं यह तो केवाले जलग मैं बता सकता हूँ तो कि इसी तरह का आज की तारिक में इस समय बनारस में भी प्रजर्शन हो रहा और यह पूरे देश में होंगे और हम सब लोगों ने ठान लिया है इस लड़ाई को हम गाउं गाउं तक गली गली तक घर घर तक हर बच्चे तक ले जाएंगे और बहुजन समाथ का हर बच्च इस आंदोलों ने शामिल होगा इन आंदोलों का दोज उन्निस के अंदर कितना असर पड़ेगा राजनिती तोर बे दो हजार उन्निस में इसका असर ऐसा पड़ेगा कि आज से चपन इंची चौकीदार के अच्छे दिन खतन उसकी उल्टी गिंती शुरू और दो हजार उ ही और उस हमारों में को उसकी जिम्मेदारी क्या है और यहां आप देख रहे हैं सारे नोजवान पड़ेली के प्राफिसर और डिटार्ड लोग एड़ोकेट सारी लोग सामिल है विबन संगेटरों के लोग सामिल है तो पहुजर समाच अब जाच चुका है उसे अपनी जि तो